महत्वपूर्ण साझेदारी, एक अच्छी साझेदारी, और यहाँ भी दो मुंबई के ही बैठे हैं, हैं? चाहे अब हो या अभी ना हो, जहाँ भी हो, और वो भी हार्दिक अब खैर नहीं है, पर वहीं पे सीखा, ईशान ने भी वहीं पर। तो देखिए जो 138 रन की साझेदारी है, ऑलमोस्ट रन अ बॉल पे, जब मामला थोड़ा डामाडोल हो गया था तब आके इन दोनों ने संभाला है, बहुत बढ़िया संभाला है, बहुत खुश होंगे दोनों अपने आप से, टीम भी बहुत खुश होगी इनसे। इस साझेदारी की बात करते हैं पहले और फिर ईशान की बात करेंगे।
जी बिल्कुल, देखिए उस साझेदारी की तो बात करनी ही होगी क्योंकि जब आप ये जो स्कोर कार्ड देख रहे हो, भारत अभी मैच में बना हुआ है, ये इन दोनों के बदौलत ही बना हुआ है।
यही है रीढ़ की हड्डी। या
जिस तरीके से Pakistan के गेंदबाजों ने शुरुआत की थी, चार विकेट जल्दी चटकाया, उसके बाद आपको अगर एक शतकीय पार्टनर पार्टनरशिप देखने मिलती है तो फिर आप बतौर टीम यही चाहते हो। जो दोनों हार्दिक और ईशान ने वहाँ पर कर दिखाया, दोनों ने ही बहुत बढ़िया बल्लेबाजी की क्योंकि उस उस समय बहुत अच्छी गेंदबाजी हो रही थी। तो आपको वो प्रेशर को एब्सॉर्ब करके वहाँ पर टीम को निकालना, तो उन्होंने वो पूरी मतलब काम पूरा कर दिया था। उसके बाद अगर आप आप देखोगे 20 या 25 रन और यहाँ पे जुड़ सकते थे अगर वो थोड़ी देर और खेलते या लोअर ऑर्डर उस तरीके से कंट्रीब्यूट करता। लेकिन यहाँ पर इस वक्त मैं समझता हूँ ज़्यादा खुश भारतीय खेमा होगा जिस तरीके से मैच शुरुआत शुरुआत हुई थी, और Pakistan यहाँ पर अभी भी सोच रहा होगा कि हो सकता है हमने काफ़ी गलतियाँ की है, फील्डिंग उतनी अच्छी तरीके से नहीं हुई, गेंदबाजों को जिस तरीके से यूज़ करना चाहिए था उस तरीके से यूज़ नहीं किया गया, तो वो सारी गलतियाँ हुई है।
बिल्कुल। हम्म।
अब उसका खामियाजा कितना भुगतना होगा इसके लिए हमें दूसरी पारी का इंतज़ार है।
<laughs> या और ईशान की बात करें तो ईशान किशन पहली बार आए हैं नंबर फाइव पे बैटिंग करने। देखिए क्या हुआ है कि भारत का प्लान था कि केएल राहुल आके बल्लेबाजी करेंगे पांच पे, कुछ ही दिन पहले पता चला कि केएल राहुल नहीं आएंगे, तो लास्ट मिनट पे मैनेजमेंट को प्लान बनाना पड़ा है। आज सुबह भी बीसीसीआई का ट्वीट आया कि ईशान किशन का नाम नंबर थ्री पे लिखा हुआ था टीम लिस्ट पे, तो हम भी यहाँ पे चर्चा कर रहे थे कहाँ पे आएंगे बल्लेबाजी करने। देखिए स्लॉट अगर लिया है आपने नंबर फाइव बैटर का तो हम नंबर फाइव पे आइए, और ईशान किशन ने दिखाया है कि आपको अगर लेफ्ट हैंडर चाहिए पांच पे, ठीक है, मध्यक्रम में चाहिए आपको, मैं हूं। इनका फॉर्म भी ऐसा रहा है कुछ महीनों तक, जो भी फॉर्मेट हो, जो भी पोजीशन हो, लड़का मतलब हर पारी को सोने में तोल रहा है।
जी बिल्कुल, और ख़ास करके आज जिस तरह की सिचुएशन में थे, अगर हम देखेंगे कि इससे पहले जब वनडे खेल रहे थे तो ओपन कर रहे थे, तो उतना आसान नहीं होता किसी भी बल्लेबाज को अपने जो स्वाभाविक खेल है वो जगह को छोड़ के दूसरी जगह पे आके बल्लेबाजी करना। स्पेशली आज सिचुएशन ऐसी थी, सिक्सटी सिक्स फॉर फोर था, अंडर प्रेशर, उनको पता है कि दो मैच के बाद अगर के एल राहुल आएंगे तो उनकी जगह जाएगी, तो आप और दिमाग से ये सोचते हैं कि और अच्छा इंप्रेशन डालना है, वो सारी चीज़ें कैरी करके उन्होंने बहुत बढ़िया बल्लेबाजी करी। और मेरे ख्याल से जो अच्छी चीज़ लगी टीम मैनेजमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से भी कि उन्होंने ईशान किशन को पाँच नंबर पे बल्लेबाजी करवाई, ताकि आप अगर आप ओपन कराते और के एल राहुल वापस आते तो बहुत सारी चीज़ें बैटिंग ऑर्डर चेंज करना पड़ता।
बट वो सारी चीज़ें देख के ऐसा लगा कि वो एक सीधा उनके ऊपर एक बात हुई होगी आफ्टर जो वेस्ट इंडीज़ सीरीज़ हुई कि आप पाँच नंबर बल्लेबाजी करेंगे और आपको अप्रोच उस तरह का रखना होगा। बट फास्ट बॉलिंग बहुत बढ़िया खेले। उसके बाद जो एक क्वेश्चन हर बार ईशान किशन पे आता है कि जब स्पिनर्स आते हैं तो स्ट्राइक रोटेशन उतना नहीं होता, जो आज देखने को मिला। जैसे ही बाउंड्री लगी उसके बाद तुरंत सिंगल ले रहे थे। आई थिंक वो एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है। हमें काबिलियत तो पता है ईशान किशन की किस तरह से बल्लेबाजी कर सकते हैं, लेकिन अपने आप को मिडिल ऑर्डर में जिस तरह से डाला, आई थिंक वो सबसे बड़ी काबिलियत रही उनकी आज।
बिल्कुल। बिल्कुल, काफ़ी मैच्योरिटी दिखाई है उन्होंने आज वहाँ पर। और जहाँ पे जैसा कि पार्थिव कह रहे हैं कि बाबर को भी पता था, सबको पता है कि अच्छा स्पिन में कभी-कभी अटक जाते हैं, शायद इसी वजह से उस पार्ट पे स्पिन इतना खेल रहे थे और सारा सब धीमे गेंदबाजों ने आके बॉल डाली है उस टाइम पे, पर निकल गए उसमें से भी वो।
नहीं देखिए, आज आज की पारी तो मुझे ऐसे लगता है कि इनका आत्मविश्वास और ज़्यादा बढ़ा देगी।
या
और बतौर टीम मैनेजमेंट आप यही देखना चाहते हो, क्योंकि देखिए इस खिलाड़ी ने 200 रन भी बनाए, आ, कुछ कुछ समय पहले ही बनाए मतलब हालाँकि, और उसके बाद जिस तरीके से टीम सोच रही थी तो उन्होंने कहा चलिए शुभमन गिल से हम ओपन करेंगे, तो इनको इसके कारण यहाँ पर कुछ मैचेस मिस करने पड़े।
या आठ महीने पहले।
लेकिन उस समय में आपको बतौर खिलाड़ी जो चीज़ें करनी होती है, मतलब उस चीज़ से या तो आप फ्रस्ट्रेट हो सकते हो, या तो आप सोच सकते हो कि अरे मैं तो इतनी अच्छी बैटिंग कर रहा था लेकिन मुझे अपने मौके पे, मुझे अपनी जगह पे वहाँ पर मौका नहीं मिल रहा। लेकिन यहाँ पर जितने भी मौके मिलेंगे आपको, आपको जैसे आपने कहा ना सोने में तोलना होगा, तो ये तोल रहा है, हाँ। ये उस तरीके से अप्रोच कर रहे हैं और ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। तो मैं उस चीज़ से बहुत ज़्यादा खुश हूँ कि इन्होंने अपने आप को उस तरीके में अपने आप को ढाला है कि ये बाकी चीज़ों से परे जा रहे हैं अभी, और ये सोच रहे हैं कि ठीक है जब भी मुझे मौका मिलेगा मैं अपनी तरीके से पूरा पूरा करूँगा, उस तरीके से जो टीम की रिक्वायरमेंट में उस तरीके से मैं अपने आप को ढालूंगा और परफॉर्म करूँगा। जब खिलाड़ी उस तरीके से सोचता है ना तो फिर वो आगे आगे चलता चला जाता है। तो वो उस तरीके के कुछ लक्षण यहाँ पर ईशान किशन से नज़र आ रहे हैं, जो कि अच्छी बात है।